नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM HUB में एक बहुत ही शानदार positive news के साथ। जी हां दोस्तों, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने दो सौ बावन पदों पर चार नए जिले हैं जो बने हैं उसके लिए दो सौ बावन पदों पर जो है वो भर्ती की मंजूरी दे दी है। ये कौन से पद है, साथ में पूरी जो प्रक्रिया है हम उस पर पूरा चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जल्द सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है आप उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC VYAPAM तथा अदर एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। जिन्होंने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम में जाके आपको CGPSC VYAPAM HUB search करना है और वहाँ ज्वाइन हो जाना है। बिना किसी देरी किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को मैं ये बताना चाहूँगा कि देखिए, बहुत सारे लोग जो positive news का इंतज़ार करते रहते हैं। मेरा मकसद सिर्फ ये रहता है कि आप सभी ये न्यूज़ सुन के अपनी तैयारी को और एक अगले चरण में, अगले पायदान पर, अगले स्तर तक ले जाने की कोशिश करें, ताकि आप लोग, बहुत सारे लोग जो, अ, न-, नकारात्मक हो जाते हैं या निगेटिव थॉट रख जाते हैं, तो उन सभी को एक पॉजिटिव वे पे लाने का, ताकि आप लोग अच्छे से तैयारी करिएगा और एक पोस्ट प्राप्त करिए। क्योंकि कंटिन्यू आप देख रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में भर्तियां निकल रही है। मैंने कंटिन्यू आप सभी को बताया है कि भर्तियाँ निकल रही है, चाहे वो जिला एवं सत्र न्यायालय में रेगुलर भर्ती हो या CGPSC में भर्तियां हो या cgvyapam में भर्तियां हो, पुलिस विभाग में भर्तियां हों या बिजली विभाग में भर्तियां हों, मैंने आपको कंटिन्यू बताया है। संविदा पदों पर भी मैंने अभी आप सभी को बताया, जिनको जॉब की एकदम ही आवश्यकता है उनके बारे में भी मैंने बताया है। बहुत सारे लोगों का अलग-अलग क्वेश्चन रहता है कि सर, जैसे कि अभी हाल ही में एक नया क्वेश्चन था इंजीनियरिंग वालों के लिए, तो देखिए इंजीनियरिंग वालों के लिए अभी आया हुआ है, उसके साथ ही असिस्टेंट प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर वाले आप तैयार रहिए, CGPSC नए साल में आपको सौगात दे सकता है। लगभग 300 से अधिक पदों पर जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की जो है वो भर्ती होने वाली है। अब देखने वाली बात है कि ये भर्ती CGPSC कब जारी होता है। दूसरी खबर जो है आप सभी को मालूम है कि, आ, सब इंजीनियर जो है सिविल वालों का जो है भर्ती विज्ञापन निकलने वाला है, उसके बारे में मैंने आप सभी को बता दिया है। तो देखिए यहाँ पे बताया भी गया था पिछले कुछ दिनों पहले कि वो जो प्रस्ताव है वो cgvyapam के पास पहुंच चुका है, जैसा कि मैंने आप सभी को ऑलरेडी बता चुका है। यहाँ पे देखिए cgvyapam के पास बहुत सारे प्रस्ताव पहुंच चुके हैं, CGPSC के पास भी बहुत सारे प्रस्ताव पहुंच चुके हैं, परंतु कहीं कभी देखे होंगे आप फरवरी में, हाल ही में आप सभी जानते हैं कि सेंट्रल लेवल की परीक्षाएं हैं, जैसा कि ग्रुप डी की परीक्षाएं हैं, साथ में N T P C C B T 2 है, तो आप सभी आप देखेंगे कि वहाँ पे क्लैश मत हो डेट, इसका भी विशेष ध्यान CGPSC और cgvyapam तथा अदर डिपार्टमेंट रख रहे हैं। आप लोगों ने देखा कि बस्तर कनिष्ठ कर्मचारी चयन आयोग में परीक्षा ली भी गई और उसका देखिए आप लोग अगर उनकी साइट पे जाके देखेंगे तो वहाँ पे उनका रिजल्ट भी जारी कर दिया है। फार्मासिस्ट और ड्रेसर बहुत सारा वैकेंसी। अब हम बात कर रहे हैं कि देखिए चंदूलाल चंद्राकर, जैसे कि आप सभी ने देखा विभिन्न कॉलेजों, चाहे वो राजनांदगांव में चिकित्सा कॉलेज हो या बस्तर संभाग में चिकित्सा जो है विद्यालय हो, वहाँ पे भी वैकेंसियाँ निकल चुकी है। उसी प्रकार से आप देखेंगे कि दुर्ग जिले में जो चंदूलाल चंद्राकर मेडिकल कॉलेज है उसका भी वैकेंसी तुरंत आएगा। देखिए यहाँ पे आप सभी जानते हैं कि मंत्रालय और सचिवालय में जो है पहले जो है ऑफिस को एक तिहाई किया गया और उसके बाद वर्क फ्रॉम होम कर दिया गया, तो कहीं ना कहीं चीज़ों में थोड़ी सी धीमापन आएगा, परंतु चीज़ें रुकेगी नहीं, याद रखिएगा, चीज़ें जो है निरंतर रहेगी। आप लोगों ने देखा कि भरे कोरोना काल में हमारे यहाँ CGPSC Chhattisgarh लोक सेवा आयोग ने पेपर लिया। आप लोगों को याद होगा 2020 में जब असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षाएं चल रही थी तो वहाँ पे कोरोना काल था, उस समय भी परीक्षाएं लिया लोक सेवा आयोग ने। तो अभी जो है बहुत अच्छे हालत में है, तो उस अभी भी जो है वो परीक्षाएं होंगी, कोई भी परीक्षाएं रद्द नहीं होगी, आप सभी की कंटिन्यू परीक्षाएं होगी। और साथ ही CGvyapam की भी जो परीक्षाएं हैं वो भी कंटिन्यू होगी। पिछले साल केस थे, पहला चरण था, परंतु अब जो है सभी लोग कोरोना को जान चुके हैं और अपनी सुविधा के अनु जो भी हमारी परीक्षाएं होती है वो कोरोना गाइडलाइन के तहत होती है। इसी वजह से आप सभी बेफिक्र होकर अपनी तैयारी को एक पूर्णता की ओर ले जाइए, चाहे कोई भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रही हो, चाहे वो CGPSC की तैयारी कर रहे हो या cgvyapam की तैयारी कर रहे हो, आप बिल्कुल एकदम तन मन और धन लगा के एकदम तैयारी करना जुड़ जाइए, क्योंकि कंटिन्यू वैकेंसियाँ आएगी। मैंने आप सभी को कहा है कि ये साल अगला साल बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आने वाला है आप सभी के लिए, तो आप सभी अच्छे से तैयारी करिएगा। साथ में देखिए रिजल्ट की बात करें या मॉडल आंसर की बात करें तो देखिए अब धीरे-धीरे VYAPAM जो है मॉडल आंसर भी जारी करेगा। जो परीक्षाएं हुई हैं 19 दिसंबर, 26 दिसंबर, 2 जनवरी, ये सारी जो परीक्षाओं का मॉडल आंसर जो है आपको धीरे-धीरे देखने को मिलेगा। चीज़ें धीरे-धीरे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक चार सेट होता है उसको बनाने में थोड़ा सा समय लगता है। इसी प्रकार से आप देखेंगे कि कंटिन्यू क्रम वाइज जो है वो VYAPAM जो है मॉडल आंसर जारी करेगा। उसी प्रकार से रिजल्ट भी जो है जल्द जारी करेगा। सबसे पहले मंडी निरीक्षक का रिजल्ट आएगा, जो कि आप सभी को मैंने बता चुका है बार बार। उसके बाद धीरे धीरे सभी चीज़ें आएंगी। अब रही बात CGPSC की बात करें तो देखिए CGPSC में भी आप सभी जानते हैं कि कंटिन्यू जो है वो वैकेंसियाँ आ रही है, चाहे वो प्राचार्य वर्ग वन या प्राचार्य वर्ग दो। साथ में चिकित्सा का तो कंटिन्यू जो है मेडिकल फील्ड वालों का जो है कंटिन्यू वैकेंसियाँ आ रही है, क्योंकि पहली प्राथमिकता वही है। छत्तीसगढ़ में आज तक कभी भी इतने सारे पदों पर जो है मेडिकल फील्ड में भर्तियां नहीं हुई हैं, तो पहली बार है कि जब छत्तीसगढ़ में मेडिकल फील्ड वालों के लिए इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी आ रही है, चाहे वो संभाग स्तरीय भर्ती परीक्षाएँ हों, VYAPAM के माध्यम से भर्ती परीक्षाएँ हों या CGPSC के माध्यम से भर्ती परीक्षाएँ हों, करीबन करीबन आप देखेंगे मेडिकल फील्ड वाले में दस हज़ार पद, अकेले मेडिकल फील्ड में दस हज़ार पद भरे जा रहे हैं CGPSC, cgvyapam संभागीय स्तर बस्तर कनिष्ठ कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से। मतलब चार चीज़ों से ये चीज़ें जो है वो भरी जा रही है सी जी पी, मतलब छत्तीसगढ़ में। तो ये एक बहुत ही अच्छी और आप सभी के लिए positive news है, तो आप सभी एकदम अच्छे से तैयारी करिएगा। इसी कड़ी में हम बात करते हैं कि देखिए बहुत सारे लोग जो है एक प्रकार से आप सभी जानते हैं कि कहाँ कहाँ कितने कितने पद निकले हुए हैं, फिर भी आप सभी को एक पॉजिटिव चीज़ देने के लिए, एक पॉजिटिव एनर्जी देने के लिए ये जो मैं आप सभी को बता रहा हूँ, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे देखिए बताया गया है कि छत्तीसगढ़ में हर क्षेत्र में रोजगार नौकरियों का बढ़ा दायरा, जिसमें कि 2800 पद जो है पीएससी के माध्यम से भरे गए हैं, 1000 पद जो है VYAPAM के माध्यम से भरे गए हैं और 25,000 को अनि-, की अनियमित भर्ती भी की गई है, 4000 पद स्वास्थ्य विभाग, 3000 पद बिजली कंपनी और 1,47,000 को नियमितीकरण किया गया है। साथ में पुलिस में 8000 पद और निजी उद्योग में 30,000 पद और साथ में राजस्व एवं खाद्य विभाग में तीन सौ बयानवे पद और चंदूलाल चंद्राकर में एक हज़ार इकचालीस पद। साथ में 14 लाख परिवारों को सालाना वन से रोजगार मिला है और 26 लाख से ज़्यादा लोगों को मनरेगा में काम मिला है। तो ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव अप्रोच है आप सभी के लिए। आप एकदम अच्छे से तैयारी करिए। साथ में देखिए, आप सभी जानते हैं कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी कंटिन्यू हर मंत्री से विभागवार बजट की चर्चा कर रहे हैं। इसी कड़ी में कल जो है 4 नए जिलों के लिए दो सौ बयानवे पदों की जो स्वीकृति है वो मुख्यमंत्री ने दी है। जी हाँ, अब ये कौन-कौन से पद है, जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, देखेंगे यहाँ पे बताया गया है कि जो कलेक्टर है प्रति कार्यालय की संख्या के दर से 4, अपर कलेक्टर 4, संयुक्त कलेक्टर 4, डिप्टी कलेक्टर 12। तो देखिए ये जो कलेक्टर है, अपर कलेक्टर है, संयुक्त कलेक्टर, ये जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं होगा। देखिए कलेक्टर का रिक्रूटमेंट पहले उनको ट्रेनिंग के लिए दिया जाता है, उसके बाद जो है फील्ड दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो शुरू के 3 पद है वहाँ पे जो नियुक्तियाँ नहीं होगी, ये जो है, आ, बोलना चाहिए किसी बड़े अधिकारी को दिया जाएगा जो अनुभवी है उनको। यहाँ पे जो भर्तियाँ होंगी वो होगी डिप्टी कलेक्टर की, जहाँ पे 12 पद है। साथ में सहायक अधीक्षक, साथ में स्टेनोग्राफर वर्ग 1, सहायक ग्रेड 3, स्टेनोटाइपिस्ट, देखिए सहायक ग्रेड 3 के 64 पद है, वाहन चालक के 24 पद है, दफ्तरी के 4, माल जमादार के 4, अर्दली के 12, चौकीदार के 12, भृत्य के 40 पद। देखिए बहुत बड़े पद है, भृत्य के 40 पद है, फर्रास के 4 और अंशकालीन स्वीपर के 4। इस प्रकार से तो टोटल देखें दो सौ बावन पदों पर जो है वो भर्तियां होंगी। एक बहुत बड़ी भर्तियां हैं और जब याद रखिएगा कभी-कभी जितनी बड़ी भर्तियां होती है समय भी उतना ही लगता है। आपने देखा कि, अ, 14,000 शिक्षकों की भर्ती हो रही है, कंटिन्यू हो रही है और इसमें ब्रेक सिर्फ कोरोना के टाइम में लगा हुआ था, परंतु कंटिन्यू जो है उसमें कहीं ना कहीं भर्तियां हो रही है। तो ये जितनी बड़ी भर्ती होगी समय भी उतना लगेगा। छत्तीसगढ़ में आज तक आपने कभी नहीं सुना होगा कि 15,000 शिक्षकों की भर्ती होगी, परंतु यहाँ पे चौदह हज़ार शिक्षकों की भर्ती हुई है और कंटिन्यू हो रही है। जो भी बचे कुचे होंगे उनका भी हो रहा है। तो देखिए एक कितना पॉजिटिव चीज़ है आप सभी को एक तैयारी करने के लिए। आप सिर्फ पॉजिटिव रहिए और अपनी तैयारी पर फोकस करिए, अन्य चीज़ों पर फोकस मत करिए। वैकेंसियाँ कंटिन्यू आएगी क्योंकि छत्तीसगढ़ में दो हज़ार 26 तक बहुत सारे जो रिटायरमेंट वाले हैं, बहुत सारे रिटायरमेंट है, तो इस वजह से भर्तियां बहुत आएंगी। बस आप सभी अपनी तैयारी एक टारगेट लेके करिए, बहुत सारी वैकेंसी आएंगी। बस यही एक न्यूज़ आप सभी को देना था। आशा करता हूं कि आपको ये न्यूज़ आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तथा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे।